नमस्कार दोस्तों कवीटा यादो यूटूब चैनल पर आप सबी का स्वागत है जैसा कि आपको पता हमारी तयारी चली हुए है हिंदी विशे से सम्मंदित TGT PGT परिक्षाओं के लिए हम हिंदी विशे के संपून पर्ठेकरों को साथ लेते हुए आगे बढ़ रहे हैं और हिंदी विशे की तयारी कर रहे हैं जैसा कि हमने पिछली क्लास में किया था हिंदी बाशा के उदभाव और विकास से सम्मंदित परशनुतर जो हमने क्लास में कंटेंट पढ़ा था उससे सम्मंदित हम परशनुतरों के भी साथ साथ प्रैक्टिस करते हुए आगे बढ़ रहे हैं तो टाइम वेस्ट नहीं करते हुए बढ़ते हैं हम नेक्स्ट कोश्चन पर अपबरंश के विशेष्टाओं के संदर्ब में कौन सा कथन ऐसते हैं इन में से कौन सा कथन ऐसा है जो अपबरंश के विशेष्टाओं में नहीं पाया जाता अपबरंश में शेय शेय के स्तान पर केवल से परचलित था ये बिल्कुल सही है इन में लगबग वही दमनिया थी जिन का प्रियोग प्राकर्त में होता था ये भी बिल्कुल सही है नपुशिंग लिंक समाप्ट प्राय था ये भी बिलकुल सही है कारको के रूप में अधिक हो गई कारको के रूप में अधिक हो गई ये गलत है क्योंकि अपब्रेंस बाशा में कारको का लोप होना सुरू हो गया था ना कि उनकी शंख्या अधिक हो गई थी आंसर हो जाएगा D Next question निमलक्त में से कौन सा वेंजन अपब्रेंस की वर्णमाला में नहीं आता तो आंसर हो जाएगा इन में शेय क्योंकि अब पहले ही पड़ा था हमने शेय शेय के स्तान पर शेय पर चली था तो शै भी होगा इनकी वेंजन में अप ब्रेंज के वेंजन में वे भी है भी ये वाला सै कट जाएगा और वो शै शलगम वाला आजाएगा वो भी हट जाएगा अप बरंस की वन माला में निमलक्त में से कौन सी वेंजन धमनी समलित हैं इन में से कौन सा वर्ण समूर अप बरंस की वर्ण माला में नहीं है, अप बरंस की वर्ण माला में देखो, ने, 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 शे और शे, ये दोनों से पहले ही अर्थुके थे, तो अंसर अमारा यही हो जाएगा, अप बरंस में कितने लिंग है, तो कितने लिंग है, अप बरंस में दो लिंग है, अप बरंस में किस कोटी के शब्दों का बहुले है, तो किस कोटी के शब्दा दीख है, अप बरंस में अर्थ बहु शब्दा दीख, निमलिक्त में से कौन सा स्वर यूगम अप बरंस की वर् जो ये बड़ी ए और आउ है ये हमारा आगे चलके अवर्ट बाशा में सामील हो जाएगा ना कि अपबरंच में नहीं है इसलिए इन दोनों को हटा दिया गया था इसलिए अपबरंच में हमने देखा था सवरों की शंक्या कितनी बताई थी दस पिछली वीडियो में जो पर् अपबरंच में नयकिस्तान पर किसका परियोग किया जता है अने का संस्कित के अस्ति शब्द का अपबरंच में कौन सा रूप है संस्कित में जो अस्ति है उसको क्या कहते हैं अपबरंच में उसको बोलते हैं ऐ है कौंकनी बाशा किस अपबरंस से विक्सित हुई तो किस अपबरंस से विक्सित हुई ये महराष्ट्य अपबरंस से आवहट की विशेश्ताओं के संदर में कौन सा कथन ऐसत्ते है आवहट में डै और डै दमनिया नहीं है ये बिल्कुल ऐसत्ते है क्योंकि आउ हट में इन दोनों धमनियों का परियोग किया जाता है इसमें ए और आउ शुर का समावेस हुआ है ये तो बिल्कुल सही है क्योंकि अभी पड़ा था पहले तो अपबरंस में ए और आउ का परियोग नहीं मिलता लेकिन आवहट में आगे जागे इनका परियोग किया जाने लगा इस त्रीलिंग सब्दों में अंत्या आ का लोप हुआ जैसे की भिक्षा, भीख, शिक्षा का हो गया सीख तो इस तरह जो इस त्रीलिंग शब्द है उनमें बाद में जो आ स्वर की जो धहनी आती थी उनका लोप हो गया अवहट में आगे इसमें व्यांजन का एकारन दिवित्यव हुआ जो व्यांजन है उनका एकारन दिवित्यव हो गया जैसे सिक्षा शिक्षा का बन गया सिक्षा कमान का बन गया कमान इस तरह तुशार का बन गया तुशार तो इस तरह द्वित्व वेंजन का रूप देखने को मिला हमने अवहट भाशा में ये विशेशता तम मैंने कराई थी अपबरंच भाशा की क्या विशेशता अवहट की क्या विशेशता उनमें मैंने ये सारी की शुरुवात होने लगी इस तरह पिछली वीडियो जिस भी वच्चे ने हमारी नहीं देखी है आप पिछली क्लास को अगर आप सरू से देखोगे तो आपका जो बेस है वो मजबूत होगा और बहुत सारे कोश्चन घुमा फिरा के दे देते हैं वे इसी तरह हमें प्रैक् काल दस्वी स्ताब्दी तक माना गया लेकिन जैसे एक दम से तो किसी भी बाशा का लोप नहीं होता ना उसका जो पूट है हमें आगे तक देखने को मिलता है तो कब कहां तक मिला चोद्वी स्ताब्दी तक जैसे कि विद्यापती की जो रचनाय लिखी गई किर्ति लता कि पुष्पदंध की भाशा को मराठी की जन्नी किसने कहा तो किसने कहा डौक्टर तगारहे ने अप ब्रंच का सरवाधिक लोपे रियचन का है ये है सरवादिक लोगपिरियचन दोहा निमलिक्स में से कौन सा कथन एशत्त है आठवी नोवी स्ताबदी केसी दोकी बाशा में हमें अपबरंश से निकलती हुई हिंदी सपष्ट दिखाई थी ये बिलकुल सही है मैंने बताय था कंटेंट के क्लास में पढ़ाय था तब भ आधिक हिंदी का रूप अधिक निखरा हुआ है ये भी बिलकुल सही है अपबरंश में चत्दम सब्सब्ड का अधि पिछे ही कोश्चिन आये था कि अपबरंस में तद बहु शब्दों का बाउल है ये तद बहु शब्द होते हैं ना कि तद शमशब्द अपबरंस में शती पूर्वक दिर्गी करन की प्रवर्ति पाई जाती है ये भी बिल्कुल सही है दक्षनी अपबरंस को निराधार एव उदय माना जाता है भारतियारिय वाशाओ का उदय कब से माना जाता है ये माना जाता है एकजार इस वी सी जैसे कि हिंदी का विकास तब होना शुरू हुआ तब से ही भारतियारिय वाशाओ का उदय माना जाता है पुरानी हिंदी का उदय माना जाता है पुरानी हिंदी का आपबरंस की पूरवर्ति या परवर्ति भाशा को परवर्ति भाशा को क्योंकि पूरवर्ति हो जाएगे आपबरंस से पहले की परवर्ति हो जाएगे आपबरंस के बाद की नेक्स्ट कोश्चन अपबरंस और पुरानी हिंदी की मद्दय लगबग तीन सो वर्षों की भाषा जिन में आरम में अपबरंस की परवर्थिया अधीक है बाद में दीरे दीरे कम होती गई और आदोनिक भाषाओं का निखार वा रूप सामने आया यह बीच का समय कहलाता है यह जैसे कि अपबरंस और पुरानी हिंदी के जो बीच का समय है आशान सरल भाषा में समझे तो इसमें पूछ रखा है अपबरंस और पुरानी हिंदी के जो बीच का समय है उसको कहा गया संक्रांति काल अवहट के बेद है अवहट के कितने बेद है अवहट के तीन बेद म आने गई है पूर्वी मद्यवर्ति और पश्चमी यह अवहट के भेद हैं बढ़ते हैं थोड़ा और आगे नेक्स्ट कोस्चन पर आगे बढ़ते हैं अवहट का कारियकाल क्या रहा अवहट का जो कारियकाल है दूहोगर नौस्टोईभी से 1 120 या थोड़ा बात तक का रहा 15 आप्परश्च का बाद अवहट भाषा आई तो उसके बाद 922 से लेकर 11110 तक यानि की अप्परश और हिंढी के पीच का कि जो भाशा रही वो रही हमारी आवहट वन रतना कर के तिलता और के तिपता के पताका में किस आवहट का परियोग हुआ तो इसमें हुआ पूर्वी आवहट का साहित्य में आवहट का परियोग कब तक होता रहा यह होता रहा साहित्य में अभी आया था पिछले रूप में पर चली था है यह है सिखा यह भी हमने पढ़ लिया था कई कोश्चन आते ऐसे हैं जो बार-बार रिपीट होते हैं रिपीट होने से हमें वही फिर याद रह जाते हैं तत्य है इसलिए बार-बार पढ़ना बहुत जुरूरी होता है इन में से एक को कथन तथा संग्या सरवनाम और किर्या की विकारी रचना में इतना परिवर्तन हुआ कि आवहट और पुरानी हिंदी में अंतर करपाना कठिन हो गया यह भी बिलकुल सही है इसका अंसर हो जाएगा दोनों सही यानि कि D A और R दोनों सही है एका संबंद R से है बिलकुल सही है नेक्स् इसने कहा प्राचिन को सलीन की बाशक को यह कहा डाक्टर सुनीति कुमार चितर जी ने उक्ति व्यक्ति परकरन में अवहट के किस रूप का परियोग हुआ यह इसमें हुआ अवहट के मद्यदेश यह रूप का परियोग बढ़ते है थोड़ा उरागे पस्चिमी अवहट क का परियोग मिलता है प्राकर पैंगलम में डोक्टर तगारे ने अवहट की विशेष्टा मानी करता कि यह विवक्ति को अवहट में निर्व्यतिक परियोग बढ़ने से शब्दों का करम सुनी स्चित होने लगा अवहट में निमलिक्त में से किसका परियोग नहीं होता परियोग नहीं मिलता तो धनाक्षरे का परियोग नहीं मिलता और पूछा था अपबरंस का जो बाश्या का जो पिरिये चलद है वो क्या था प्रिया छंत रहा दुहा और धनाक्षरी का परियोग नहीं मिलता अप बरंश ओर आउखट में चव पई कितनी मात्राओ का छंत था तो ये था पंद्रा मात्राओ का छंत हिंदी के कवियों को कवे में चमातकार लाने और वैगे चित्र धेपर दर्शन की प्रवर्थी किस से मिली ये मिली आपबरंश और आवहट से हिंदी पर्शकों के विकास में सरवादिक योगदा निमलिक्त में से किसका रहा ये रहा आपबरंश और आवहट का निमलित को सुमेलित की जी सही कूट का रावल वेल किसकी रचना है ये है रोडा कभी की सुवाई धम किसकी है ये है दैवसेन की और नेक्स्ट है परम पयाशू किसकी रचना ये है जोईंदो की और बढ़ते है थोड़ा उरा के